भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह ने दिखा दिया कि क्यों उन्हें भोजपुरी का पावर स्टार कहा जाता है। जी हाँ, पावर स्टार पवन सिंह और राकेश मिश्रा कभी एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहाते थे, लेकिन आज राकेश मिश्रा भी कायल हो गए पवन सिंह ने जो भोजपुरी को एक नई ऊंचाई दी है। राकेश मिश्रा ने अपने इंस्टा पर स्टोरी पोस्ट की, गाने का पोस्टर पोस्ट किया बारिश का, और लिखा भोजपुरी को एक नई ऊंचाई देने के लिए thanks. कि अभी तक आप देखेंगे तो भोजपुरी में राकेश मिश्रा एक बहुत बड़े सुपरस्टार हैं और उनकी तरफ से एक बहुत बड़ा सपोर्ट आया है पवन सिंह को। इस अभी तक भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई भी बड़ा आर्टिस्ट खुलकर नहीं आया है, लेकिन राकेश मिश्रा खुलकर आए हैं, पोस्टर पोस्ट किया है और पवन सिंह के लिए बहुत ही प्यारा मैसेज दिया है कि भोजपुरी को एक नई ऊंचाई देने के लिए thanks. साथ ही हम आपको ये भी बता देते हैं कि पावर स्टार का ये गाना जो है वो उनतीस जुलाई को ग्यारह बजे रिलीज़ हो जाएगा। इसके अलावा हिना खान, शाहिर शेख सभी ने पवन की आवाज़ को सुनते ही बहुत ही अच्छा रिएक्शन दिया है। कहा है सोलफुल वॉइस है, दिल को छू जा रही है और ऐसा नहीं लग रहा है कि भोजपुरी में कोई सिंगर जो कि हिंदी में गाया है, ऐसे लग ही नहीं रहा है कि किसी और ने गाया है, ऐसे लग रहा है हिंदी का ही सिंगर कोई है जो भोजपुरी में गाया है। बहुत ही बड़ी बात है पवन सिंह के लिए। पवन सिंह जो एक कदम उठा रहे हैं भोजपुरी के लिए, वो बहुत बड़ी बात है। एक नेक्स्ट लेवल तक लेके जाना कि किसी इतने बड़े गाने को भोजपुरी में इस तरह से ऑफिशियल उसका भोजपुरी वर्जन लाना बहुत बड़ी बात है। भोजपुरी में ये पहली बार हो रहा है, अभी तक ऐसा भोजपुरी में नहीं हुआ है और पवन सिंह जैसा सिंगर ही ये कर सकता है। क्या कहेंगे आप इस बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और कितने एक्साइटेड हैं इस गाने को सुनने के लिए।